दोस्तों, इससे पहले की क्लास अगर आपने देखा होगा तो उसमें जो है हम लोग वैयक्तिक विभिन्नता यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस को हम लोगों ने कवर कर लिया है, जितना भी था उससे रिलेटेड जितने पॉइंट्स थे सभी को जो है हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो आप लोग जिन्होंने सीडीपी की फर्स्ट क्लास नहीं देखी है आप लोग ज़रूर देखिएगा। और ये दोस्तों आपका सीटेट के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ जो फैक्ट वाले क्वेश्चन आपके यूपी टेट या अदर आपके स्टेट में कोई भी टेट का एग्जाम जो हो रहा है, चाहे आप किसी भी स्टेट के हों, यूपी के हों तो यूपी में यूपी टेट जो होता है, तो आप सभी को ये बहुत हेल्प करेगा। साथ ही साथ जो आपके बाद ctet यूपी टेट के बाद जब आप किसी शिक्षक भर्ती में बैठते हैं जहाँ पे सीडीपी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे अगर मान लें उत्तर प्रदेश में जो सुपर टेट होता है उसमें तीस क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपका सब कुछ यहाँ से कवर होता चला जाएगा। तो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे आप पेपर फर्स्ट हो या फिर पेपर सेकेंड आपको देना हो, चाहे आप बी एड हो, डी एल एड हो, सभी के लिए। तो यहाँ पे विकास की अवधारणा आज की क्लास में हम लोग इसे पढ़ेंगे, इसके बारे में जानेंगे। और यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन जो है आपके बहुत पूछे जाते हैं, जैसा कि विकास और वृद्धि में अंतर से जो है काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए ये टॉपिक। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में क्या है दिया गया है। विकास का अधिगम का सिद्धांत रिचार्डसन सियर्स, ये जो है दोस्तों आपके लिए सुपर टेट और यूपी टेट या फिर किसी भी अदर स्टेट का अगर टेट देने जा रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैं आपको जो भी टॉपिक बता रही हूँ इसमें क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा, सीटेट में किस तरह से पूछेगा, मैं सब कुछ डिटेल में बता रही हूँ। क्योंकि अगर आपने सीटेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे होंगे या इससे पहले अगर आपने दिया होगा नहीं दिया होगा तो मैं बता दूँ दोस्तों आपको सीटेट में जो है फैक्ट वाले क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, उसमें जो है आपकी पंद्रह नंबर पेडागोजी आती है और बाकी जो आते हैं किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको बताते हुए चल रही हूँ। तो इस तरह से जैसे आपका विकास के अधिगम का सिद्धांत किसने दिया, तो इस तरह से ये पूछ सकता है, तो ये आपके टेट के एग्जाम में पूछ सकता है, आपकी कोई भर्ती हो रही है उस एग्जाम में पूछ सकता है, तो ये उसके लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा, उनका मानना था कि विकास और अधिगम में धनात्मक संबंध होता है, ये आपके सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे सी टेट हो, यूपी टेट हो, सुपर टेट हो। अगला जो पॉइंट दिया गया है दोस्तों यहाँ पे विकासात्मक कार्य का संप्रत्यय रॉबर्ट एविंग हर्स्ट ने दिया। किसका? विकासात्मक कार्य का संप्रत्यय जो है रॉबर्ट एविंग हर्स्ट ने दिया, और वहीं जो है विकास का अधिगम का सिद्धांत जो है रिचर्डसन सियर्स ने दिया। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। दूसरा यहाँ पे परिभाषाएं आप लोग देख पा रहे होंगे किसने क्या कहा, जैसा कि कथन दिया रहता है आपका टेट में भी पूछा जाता है, सुपर टेट में भी पूछा जाता है। तो स्किनर ने इस पर क्या कहा है, विकास एक जो है सतत एवं धीमी प्रक्रिया है। वहीं वुडवर्थ का बोलना है यहाँ पे, आ, इनका कथन है बालक का विकास वंशानुक्रम एवं वातावरण का गुणनफल है। ये क्या करता है दोस्तों आपके टेट के एग्जाम में ये पूरा कथन दे देता है और ऑप्शन में वही देगा कि मान लीजिए दे, दे दिया विकास एक सतत एवं धीमी प्रक्रिया, ये कथन किसका है, ऑप्शन में दे देगा स्किनर, वुडवर्थ, हरलाक, मुनरो। तो आपको पता रहेगा कि ये स्किनर ने बोला था, तो आप स्किनर पर टिक करके चले आएंगे, इस तरह से आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये टेट में अक्सर इस तरह के कथन वाले क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। वुडवर्थ जो है बालक का विकास वंशानुक्रम एवं वातावरण का गुणनफल है, इनका कथन है। हरलाक का क्या है, विकास क्रमिक परिवर्तनों की वह श्रृंखला है जिसके फलस्वरूप गंभीर योग्यताओं एवं विशेषताओं का जन्म होता है। दूसरा मुनरो का क्या कहना है यहाँ पे, भ्रूणावस्था से वृद्धावस्था तक के परिवर्तनों की श्रृंखला ही विकास है। अगला देखेंगे, ये आपका जो है टेट के लिए इंपॉर्टेंट था, सीटेट के लिए, या यहाँ से सीटेट के कथन से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। गैसेल का देख पा रहे विकास का निरीक्षण, मूल्यांकन, शरीर रचना, अंग विश्लेषण तथा व्यवहारात्मक इन तीनों रूपों में भी मापन भी हो सकता है, ये गैसेल का कहना। अब यहाँ पे आपका सीटेट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, वृद्धि एवं विकास में अंतर। दोस्तों यहाँ पे इसका जो पॉइंट आप देख पा रहे हैं ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ से हर साल क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और इस बार भी आपने देखा होगा। वृद्धि और विकास में क्या अंतर है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। वृद्धि की दिशा जो है निश्चित नहीं होती है, ये आपका निश्चित नहीं होती है। विकास की दिशा जो है निश्चित होती है, ठीक है। वृद्धि कुछ समय बाद जो है रुक जाती है, विकास जो है आजीवन चलता है, निरंतर चलता रहता है। ये क्वेश्चन आपने बहुत देखा होगा सीटेट में। वृद्धि जो है मात्रात्मक है, विकास जो है गुणात्मक एवं मात्रात्मक दोनों है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये आपके लिए। वृद्धि का मापन होता है, विकास को हमेशा माप पाना जो है संभव नहीं है। तो ये आपके लिए एक तरह से ये कहें, मैं कह कहूँ आपको कि ये आप रट लीजिए, क्योंकि सीटेट यहाँ से इन चारों पॉइंट से आपको क्वेश्चन जरूर देता है, हर साल हर पेपर में देता है। तो वृद्धि की क्या है दिशा जो है अनिश्चित होती है, विकास की निश्चित होती है। वृद्धि कुछ समय बाद रुक जाती है, विकास जो है निरंतर चलता रहता है। वृद्धि जो है मात्रात्मक होती है, ये गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों होता है। वृद्धि का मापन होता है और विकास को जो है हमेशा माप पाना संभव नहीं होता है। अगला जो है ये है विकास के सिद्धांत क्या क्या हैं, देख लेते हैं। विकास के सिद्धांत दोस्तों क्या क्या हैं, समान प्रतिमान या प्रारूप का सिद्धांत है, निश्चित क्रम का सिद्धांत है, अविलोमीयता का सिद्धांत है, भविष्यवाणी का सिद्धांत है, निरंतरता का सिद्धांत है, विकास जो है निरंतर चलता रहता है, वैयक्तिक विभिन्नता का सिद्धांत है, असमान गति का सिद्धांत है, सरल से जटिल की ओर एकीकरण का सिद्धांत है, वर्तुलाकार या फिर चक्राकार सिद्धांत है, शिरोमुखी सिफेलोकॉडल सिद्धांत, जैसा कि आपने ये देखा होगा कि आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, मध्य से बाहर की ओर का सिद्धांत, वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया का सिद्धांत, अंतर्संबंध का सिद्धांत। तो ये विकास के जो है सिद्धांत हैं और ये पूछता है यहाँ से आपका एक न एक सरल से जटिल का सिद्धांत, जैसा कि आपने देखा होगा कि इस बार भी आपके पेपर में देखने को मिला था। अगला यहाँ पे देख पा रहे होंगे विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं। इसमें से दे देगा कुछ इस तरह से चार ऑप्शन करके कि विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, उसमें से एक नहीं कर देगा, तीन हाँ कर देगा, या फिर तीन ना कर देगा, एक हाँ कर देगा, तो इस तरह से पूछेगा। तो आयु है, लिंग है, पोषण है, वंशानुक्रम है, वातावरण है, प्रजाति है, वृद्धि है, गृह शक्ति है, ग्रहण शक्ति है, अधिगम है, विद्यालय है, शिक्षक है, सहपाठी, ये सब क्या है, विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। दूसरा यहाँ पे दोस्तों विकास के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तन आप देख पा रहे होंगे।
विकास के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तन हर हरलॉक ने दिए थे और इसमें आपने देखा होगा नवीन आदतों एवं आकृतियों का ज्ञान शामिल है, पुरानी आदतों एवं आकृतियों का लोप शामिल है, अनुपात में परिवर्तन शामिल है, लंबाई भार आदि में परिवर्तन शामिल है। ये क्या है? विकास के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तन है। तो दोस्तों विकास और वृद्धि से रिलेटेड अगर आपके क्वेश्चन पूछेगा तो आपका इससे बाहर नहीं जाएगा। अगर आप बुक या कहीं पे देखेंगे तो विकास और वृद्धि से बहुत लंबा चौड़ा जो है सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन इतना लंबा चौड़ा पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपको उतना ही पढ़ना है जो आपके माइंड में सेट रहे और आपके एग्जाम में काम कर जाए। तो यहाँ से इससे टॉपिक से आपको सीटेट में जितने क्वेश्चन बन सकते हैं इसी के अंदर बनेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये जो है दोस्तों छनी हुई चीज़ें हैं जो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। और ऐसा नहीं है, इसको आप करने के बाद आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें। बाकी दोस्तों अब इसके आगे जो भी टॉपिक है हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। इस क्लास में इतना ही। बाकी आपको अच्छा लगा होगा क्लास तो आप लोग लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों अपने दोस्तों को शेयर करिएगा, जो भी ग्रुप पे हो आप जहाँ से भी जिनसे भी कॉन्टेक्ट होगा हर जगह शेयर करिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. बाकी जो आपको कमियां लग रही होंगी, जो कुछ भी हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you.